नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, हेलो, हाय, केम छो, कैसे हो आप सभी लोग। मेरा नाम है शिवम गुप्ता, आप देख रहे हो Adda247 का टेक्निकल चैनल और हम बात कर रहे हैं आज टेक टेन शो की, जहां पे हम देखेंगे difference boiling versus evaporation, that is vaporisation. ठीक है, अब दोस्तों हमसे boiling और vaporisation में डिफरेंस नहीं देखेंगे, हम डिफरेंस देखेंगे boiling और vaporisation में, हम डिफरेंस देखेंगे स्टीम और वेपर में, हम डिफरेंस देखेंगे गैस और वेपर में। आपसे आप लोगों में से कई लोगों ने जिन्होंने मेरे प्रॉपर लेक्चर्स लिए हैं एक एक घंटे वाले, उनको तो इसके बारे में पता होगा, लेकिन जिनको भी नहीं पता उन्हें मैं बता दूं कि ये बहुत ही कॉन्सेप्चुअल चीज़ें हैं जिसमें आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट ज़रूरी होता है। क्यों? क्योंकि अगर आपको वेपर में, स्टीम में, गैस में, vaporisation में, boiling में डिफरेंस नहीं पता है तो फिर fluid mechanics में खेलने में आपको दिक्कत आएगी। तो इसीलिए आज हम देखेंगे पाँच सात मिनट के अंदर कि boiling क्या होती है, vaporisation क्या है, स्टीम क्या है, वेपर्स क्या है, गैसेस क्या है। ठीक है, तो देखो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, boiling और vaporisation दोनों एक ही चीज़ है। अब आप कहोगे सर कैसे? देखो boiling और vaporisation की प्रोसेस एक है, बट वो डिफाइन की जाती है, वो डिफरेंशिएट की जाती है with respect to time. Vaporisation में क्या होता है? vaporisation में भी फेस चेंज हो रहा है, फेस चेंज मतलब लिक्विड से वेपर बन रहा है, लेकिन जो vaporisation है वो स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, मतलब वो झट से होने वाली प्रोसेस है। आपने देखा होगा कि वो कितना सडन रिएक्शन होता है, इंपल्सिव रिएक्शन होता है, तुरंत, मतलब within a fraction of seconds liquid आपका वेपर बन सकता है। एग्जाम्पल दूं, आप कभी भी गर्मा गर्म तेल में एक बूंद पानी की डाल के देखना, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में वो वेपर बनता है, छींटे पड़ते हैं आपको, वो क्या है? vaporisation है। बट boiling, boiling का एग्जाम्पल क्या है? ये वाला boiling का एग्जाम्पल क्या है? boiling का एग्जाम्पल ये है कि आप पानी को जब गर्म करते हो, धीरे धीरे से गर्म होता है, धीरे धीरे से पानी की भाप ऊपर को उठती है। ठीक है, तो वो क्या है? उसमें टाइम टेकिंग प्रोसेस है। ऐसा तो नहीं होता ना कि आपने पानी एक पतीले में लिया, दो लीटर पानी उसको लगा दिया गैस के ऊपर और आपने जैसे ही गैस चालू की, अरे बाप रे बॉयल हो गया, मतलब within a fraction of second. ऐसा तो नहीं होता। बॉयल होने के लिए एटलीस्ट एक मिनट, दो मिनट, दस मिनट लगता है टाइम। वो जो टाइम लगता है ना, वही टाइम boiling ले लेता है और vaporisation नहीं लेता। देखो दोनों में फेस ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, लिक्विड से वेपर बन रहा है, लेकिन लेकिन boiling टाइम लेगा, vaporisation टाइम नहीं लेगा। ये बात आप याद रखिएगा। तो आप vaporisation को बोल सकते हो कि ये स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है और जो boiling है ये नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है। नॉन स्पॉन्टेनियस बोलने का मतलब जो तुरंत ना हो, जो सडन ना हो, जिसमें टाइम लगे। ठीक है, अब बात आती है स्टीम वर्सेस वेपर की कि सर स्टीम और वेपर में क्या डिफरेंस है। देखो मैंने लिख दिया है लेकिन फिर भी आपको समझा देता हूँ। स्टीम होती है ना, स्टीम सिर्फ और सिर्फ एसोसिएट की जाती है आपका वाटर के साथ।
स्टीम तुम्हें किसी भी चीज़ की नहीं दिखाई देगी भैया, मतलब नाइट्रोजन की स्टीम नहीं मिलती, एन एच थ्री की स्टीम नहीं मिलेगी, अमोनिया की स्टीम नहीं मिलेगी। अमोनिया का क्या मिलेगा? वेपर मिलेगा। अमोनिया के लिए आप क्या बोलते हो? वेपर्स निकलता है ना, पंजेंट स्मेल होती है, मतलब वेपर आपका कितना निकलेगा हर किसी मटेरियल का। लेकिन अगर वो चीज़ वाटर हो गई तो वाटर से जो वेपर निकल रहा है उसी को हम स्टीम बोल देते हैं, ठीक है। आप ये बात दिमाग में रखना। फिर बात आती है गैस और वेपर की। गैस और वेपर में डिफरेंस क्या है? देखो लिक्विड, अपन, अपन ने मैटर पढ़ा हुआ है, सॉलिड, लिक्विड और गैस, बीच में वेपर आ गया। वेपर कैसा आ गया? देखो वेपर को समझने के लिए आपको सिर्फ एक ही चीज़ समझनी है। जब आपने लिक्विड से गैस का ट्रांसफॉर्मेशन किया, जब आप लिक्विड से गैस में जा रहे हो, तो जब आप लिक्विड से गैस में जाते हो तो जाने के पहले एक, एक ऐसा स्टेज आता है ना जिस समय लिक्विड के बहुत पास होती है गैस। वो जो लिक्विड के बहुत पास गैस है, जो गैस बन गई है, हल्की सी गैस बनी है, लेकिन वो लिक्विड के बहुत पास है, और जो लिक्विड के बहुत पास होती है उसी को हम बोलते हैं वेपर। और जो थोड़ा सा लिक्विड से दूर होने लग जाती है तो वो गैस में कन्वर्ट होती रहती है। एक्चुअली वो जो वेपर है वो भी गैस कहलाती है, लेकिन लिक्विड के जो सबसे नियरेस्ट गैस होती है उसी को हम वेपर बोलते हैं। और हम उसे क्या कह सकते हैं? Nearest to the condensation, nearest to the condensation is known as vapour. Otherwise आप गैस को भी, एक वेपर को भी आप गैस कर सकते हो। तो गैस हर चीज़ इंक्लूड कर लेती है, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर हो, पाँच सौ डिग्री सेंटीग्रेड हो, हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड हो, सब गैस कहलाएंगी। लेकिन पानी के जो नियरेस्ट होगा, फॉर एग्जांपल देखो, अगर मैं आपको बोलूँ कि, अ, ये वाटर है और इससे वेपर्स निकल रही हैं, गैस निकल रही है ना, लिक्विड से गैस का ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, ये जो है ये सब तो गैस कहलाएंगी, लेकिन ये, ये जो नियरेस्ट है, नियरेस्ट टू द कंडेंसेशन, भाई कंडेंस तो सबसे पहले यही हो सकती है क्योंकि यही तो पानी के करीब है। ये जो नियरेस्ट टू द कंडेंसेशन है ना, इसी को हम वेपर बोलते हैं, ये याद रखना, ठीक है। जो भी चीज़ नियरेस्ट टू द कंडेंसेशन होगी वो वेपर कहलाएगी। और उसके अलावा वेपर भी एक तरीके की गैस है, आप बोल सकते हो वेपर भी एक तरीके की गैस है। गैस को हमने और ज़्यादा डिफाइन कर दिया वेपर के टर्म्स में कि हमें दिक्कत ना हो समझने में, है ना। जो नियरेस्ट टू द कंडेंसेशन आपने बोल दिया भाई साहब वो वेपर है, कि आपको समझने में दिक्कत ना हो, अपने क्लासिफिकेशन के लिए, अपनी सहूलियत के लिए, अपनी इजीनेस के लिए हमने उसी गैस को वेपर बोल दिया, अदरवाइज वो है गैस ही, ठीक है। ये डिफरेंस समझ में आया। स्टीम और वेपर में भी डिफरेंस समझ आया, है ना। अब देखो वेपर के बाद स्टीम है, स्टीम के बाद वेपर, वेपर के बाद गैस बन जाएगी, वो वाली बात अलग है। लेकिन जो वेपर बना हुआ है वो वेपर किसका बन सकता है? किसी भी मटेरियल का बन सकता है, वाटर का भी वेपर बन सकता है, वाटर वेपर हम बोलते हैं। लेकिन जो वाटर वेपर है उसे हम क्या बोलते हैं? स्टीम। स्टीम सिर्फ और सिर्फ वाटर से एसोसिएट होगी, जबकि वेपर किसी से भी एसोसिएट हो सकता है। अमोनिया का वेपर हो सकता है, नाइट्रोजन का हो सकता है, हाइड्रोजन का हो सकता है, किसी का भी वेपर हो सकता है, आप किसी का भी निकाल सकते हो वेपर, लेकिन स्टीम सिर्फ और सिर्फ वाटर की बनती है। Boiling टाइम टेकिंग प्रोसेस है, नॉन स्पॉन्टेनियस, और vaporisation, vaporisation स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, तुरंत वेपराइज हो सकता है। सब्लिमेशन सॉलिड से तुरंत वेपर बन गया, Vaporisation नॉन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस, मतलब लिक्विड बनने की उसने देरी ही नहीं की, वो फटाफट बन गया। कितना टाइम लेगा? कुछ भी नहीं यार, जो मिनिमम टाइम में काम हो जाए वो vaporisation, और जो उसमें टाइम लग जाए वो boiling. आप कहोगे सर जी boiling की डेफिनेशन बताओ। boiling की डेफिनेशन कुछ भी नहीं है, boiling की डेफिनेशन है आ, आप ये बोल सकते हो vapour pressure of the liquid is equals to equals to external atmospheric pressure या एक्सटर्नल एब्सोल्यूट प्रेशर। मतलब boiling के लिए आप यही।